है कैसा होता अगर आपको पीसी को रिमोटली भाया इंटरनेट आप जाउचा है जैसे जाए उसे उर्ण कर सके और उसमें अगर आपको कोई काम है और काम आपने पीसी से ही लिफ्टा सकते है रिमोटली इसके उसमें आपको जो पीसी है उसे 24-7 आर वनराखने के भी जोरत नहीं है आप जरूरत के टाइम पे आप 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 से कोई भी नेटर से आपना पीसी का रिमोटली ओर कर सकते और उसके बात जगे आप अगर उस पीसी में स्टाट आप में कोई रिमोट एसिस्टेंट सकते इवन आप अपने कीसी में अगर कोई ओए तरवार या एक्टी की सरवार चाहे से कोई सरवार को प्रियेट करके लाखाए और आप वो सब सारवार पको को और यूज करने की जोरत परते है बात आप उसे उसे नहीं कर पाते है उसे उसे करने के लिए आपको 24-7 आर इंटरनेट आप अपना PC को स्लीप मूड या हाइवार नेट मूड से ओन कर सकते है उसके साथ साथ अपना PC है उसका फूल एक्से भी आप बास रखते है तो इसके लिए आपको 24-7 आर जो PC ओन रखने की जो परिशन ही है वो उठाना नहीं पड़ेगे तो आगर आप नहीं इंटरनेट में भी काम कर सकते हो या फिर कोई बी इंटरनेट से वाल के PC बीक होने से आप आपने PC को रिमोट ली आप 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 कर सकते है तो आपको अपने मादर बूट में वेकान लेंड पीचास को और इस परपस के लिए आपको पायस सेटिंग ने जाना पाड़ेगा और बायस सेटिंग्स में जाने के बाद आपको जनायली जो पार मैनेजमेंट आप्शन होता है उसके अंदर आपको वेकान लेंट पीचास मिल जाएंगे तो इसे एनवेल कर लिजिए अपने मादरबोर्ट के बायस सेटिंग्स का हिसाब से उसके बाद आपको पीच को रिबूट कर लिजिए और आप Windows, Mac, कोई भी OS को यूज़ करें उसके डिगाइस मैनेजर में जाएंगे जाके जो अपना नेटवर्क अडप्टर है यानिके मादरबोर्ट का जो इधरनेट पोर्ट है उसे चूस कीजिए और उसे कई एडवांस सेटिंग्स में जाके आपको कुछ सेटिंग्स को ट्विब करना है तो आप जैसे आप देख सकते है ओएकन मैजिक पैकेट, ओएकन पैरन मैच, और ओएकन लैन और सब्डाउन लिक आपको मोबाईल में इस ओएकन लैन अप्रिकेशन को इंस्टाल करना है जो आपको प्लेच चूर में मिल जाएंगे, और आपको डाउनलोड लिंक इस अवेलेवेल इन डेस्किप्शन बॉक्स बिलोव, अप्रिकेशन इंस्टाल होने के बाद आपना जो होम नेट ओर्ख ह यानि कि वाई-फाई के थ्रू अपना मॉबाइल को कनेक्ट कर लिजिए इसके बाद आप सिंप्ली सार्च कीजिए इस प्लास आइकन को क्लिक करके तो आपना जो नेटवर्ग में जितने भी सारे डिवाइस कनेक्टेट है वो सारे डिवाइस आपको देख सकते है तो मेरे किसिस में अप देख सकते है आमीशीय कह तो मेरा जो कर रहा है जिनका इप लास्ट में है WAN 0 1 अर जो 01 लांएप दिखा रहा है तो मेरा रौटर एप है तो उसी रौटर के साथ मेरा ओमभाइल भी कनेक्टेट है तो आपने किसिस में आप जो PC को remotely on-off करना चाते हैं, किसी को select कर लिगे हो और डिवाइस में add हो जाएंगे, तो आप चाहे तो manually भी इसे add कर सकते हैं, यहापर आपको कुछ advanced settings भी देखने को मिल जाता है, तो यहापर जो आप host name या IP या आपको change करने की कोई जोड़त नहीं है, आप अगर local network में काम कर रहे हो, और आप अगर चाते हो जो आप कोई दूसरे network यानि कि अपना mobile network से भी आपना PC को आप एक्सेस कर सको, तो यह ऐसी case में आपको जो host IP है इसे change करना है, या पर आपका जो live IP या जो public IP है ओ आपको देना है और उस IP को देने के बाद आपको port 9 को आपना router में लोकाल IP के through आपको उसे forward करना है, तो आपका PC को जो local IP है उसके एकेंस्ट आपको port 9 को on करना है, सिंप्ली एही करना है और आपको green signal, ऐसे device add हो जाने के बाद आपको इस green signal दीखने को मिलेंगे, क्योंकि मेरा PC है अल्लेडी ओन है अभी तो इसलिए ओ ग्रीन दिखा रहा है, सो आप मेरा PC को मेरा sleep mode में डाल रहा हूँ, और उसके बाद जब में status के change करूंगा तो आप देख सकते है जो मेरा PC on हो चुका है और यहापर status जो है और red से green हो चुका है, तो दोस्तों आपने देखा कैसे जो wake online system काम करते है और उसे कैसे setup करते है, सो अगर आपको इस वीडियो पसंद आए और helpful लगे तो जोरू वीडियो को like करना, share करना और हमें comment section में जाके बाता ही आपका भी wake online features को काम में लिया है कि नहीं, अगर लिया है तो कीस पार बस के लिए आप wake online features को काम में लेते हो, सो comment section में जाके हमारे सब share कर सकते है और आपने दोस्त अभी तक हमारे जान को subscribe नहीं किया है तो जोरू subscribe कर लिजिए कि हम ऐसा ही दो तीन दीद में लेकर आता है, ऐसा ही कुछ ट्रेक लेड़ेट वीडियो, तो थैक्क वर वाचिं इस वीडियो में फिर्मी लेक्डे